आप देख रहे हैं देश कबर 24 और जारी है खबरों का सिलसला दुनिया की सबसे लोगप्री और सबसे खबरनाख खेल यानी वर्ल रेस्लिंग एंटर्टेंड्मेंट में रीवा के प्रांग जैने अपना नाब दर्ज कराया है वर्ल रेस्लिंग इंटर्टेंड्मेंट यानी डबलू डबलू ए में भारत के 12 पहलवानों को सामिल किया गया है जिन में से रीवा के प्रांजे सिंग बखेल है यह पहला मौका है जब डबलू डबलू ए ने भारत के युवाओं को रेस्लिंग में सामिल होने का मौका दिया है रीवा सहर के चिरहुला कालोनी में रहने वाले प्रांजे सिंग बखेल के डबलू डबलू ए में चायान के बाद रासिर्प रीवा का नाम हुआ है बलकि पूरा मध्ध प्रदेश गौरवानवित हुआ है बदादे कि प्रांजे रीवा के चिरहुला कालोनी निवासी पूरो पारसत स्वर्गिय पुस्त्वयनर सिंग के पूत्र है प्रांजे की प्रारंगिक सिच्छा रीवा में ही हुई उन्होंने वर्ष 2015 में CWUI में एड्मिशन लिया इसके बाद से वे कई बड़े पहलवानों से कुष्टी लड़ चुके है प्रांजे ने कहा कि अगर उनका कम उम्र में ही रेस्लिंग की ओर से जुकाओ था शरीर को मजबूत बनाने के लिए किसी तरह का अतिरित आहार या धवाओं का सेवन नहीं करते बल्कि सामान भोजन और कस्रत से ही शरीर को तयार कर रहे हैं उन्होंने कहा कि वर्ल रेस्लिंग के लिए दो साल तक का इंतजार नहीं करेंगे इसके पहले वहर वर्ल रेस्लिंग में हिस्चिदारी का प्रयास करेंगे पहला ही मैच जो हमारे खलीजर ने एक तो बहुत मज़ा आता था सबसे कोचे से काफी क्या होता आप इसके साथ दिन भग रहो तो आपका कहते हैं उनके सेलिंग बनी हुई और आगे बहुत अच्छी ची रहेंगी जी डवर्ली के लिए सेलेक्शन हुआ है और अभी थोड़ा जाने में समय है मैं जूनता के अना से निकलना है अभी पेपर वर्क काफी बचा है और उसके बाद फिर जाने का प्रॉसेस स्टार्ट होगा जी दा ग्रेट खली सर की अकैडबी है C.W.E. तो वहाँ पे हमने रेस्लिंग स्टार्ट की थी जल अंदर पंजाब में है तो 2015 में हमने रेस्लिंग शुरू की थी और तभी से मतलब लगाता प्रैक्टेस चर लिए है रेस्लिंग इवेंट काफी खेले और काफी मैचेस करे फिर 2019 पर जब डूडली कर ट्राइओट हुआ तो पहले ट्राइओट के लिए सेलेक्शन हुआ पिर उसके बेसिस पे इस पे हुए है जी लगभग सौ से 120 के बीच लगभग होगा भी इन मैचेस किये हमने और अल ओवर इंडिया किया सिर्फ जल अंदर पंजाब में नी मतल मत्रपदेश में भी एक इवेंट हुआ था 2017 में उस पे भी खेला था इंटरनेशनल इवेंट था और लास्ट ये जहांसी गुजराद यूपी में भी दो तीन जगह खेला है जी रेसलिंग स्पोर्ट्स ऐसा है बहुत ही मज़ेदार है हर किसी को पसंद है आप बच्पन को कोई भी एज ग्रूप का हो सभी की रेसलिंग देखते हैं और बच्पन से काफी ज़्यादा इस पर देखते थे देखते देखते इतना ज़्यादा एंथूजियाजम बढ़ गया कि 2014 तक मतलब यह था कि अब रेसलिंग ही करनी है तो सारा कुछ और सारा के रेसलिंग में ल आते हैं तो उस पर फिर आपको के पीछे नहीं कर सकता है नहीं अभी ट्रेनिंग होगी पहले दो साल तक ट्रेनिंग है उसके बाद पर जी बहुत बढ़िया था पच्प शुरुआत से ही क्योंकि इस भले स्कूल में हो फिर जो अपना लाइफ का हैं चुना उसके लिए हर चीज के लिए बहुत अच्छा सपोर्ट रहा और इस्पेशली जब से रैसलिंग स्टार्टी तो तब से अलगी लेवल का सपोर्ट था पापा का ममी का दोस्तों का सब हर किसी का क्योंकि उन्होंने अपनी तरस तो हर कोशिश की जिसका रिजल्ट अब जाके मिला है जी पा बहुत मतलब जो कह सकते हैं कि आपको एक कोई अपना एम पाने के लिए करना चाहिए वो हर चीज की है जिसका रिजल्ट पांच सालवान मिले है